KK Pathak जब से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव बने हैं, तब से लगातार सरकारी स्कूलों की छवि को बदलते हुए देखा होगा आप लोगों ने। साथ में जिस तरीके से लोग सरकारी स्कूलों को देख रहे थे, यानी कि वहाँ कोई व्यवस्था नहीं होती थी, लोग टाइम पे नहीं जाते थे, शिक्षक समय पर नहीं पहुँचते थे, जो बच्चे हैं वो भी समय पर नहीं पहुँचते थे। लेकिन जब से के के पाठक ने अपना पदभार संभाला है, तब से लगातार सरकारी स्कूलों की छवि बदलते हुए लोगों ने साफ तरीके से देखी है। और कहीं ना कहीं अब सरकारी स्कूल जो है वो प्राइवेट स्कूलों को टक्कर दे रहा है, क्योंकि जिस तरीके से बीपीएससी के थ्रू शिक्षक बहाली हुई है, उसके बाद एक योग्य शिक्षक तो सरकारी स्कूलों में मिल ही रहे हैं। साथ में अब आपको बता दें, सरकारी स्कूलों में अटेंडेंस के लिए बायोमेट्रिक किया जाएगा, शिक्षकों को भी अपना बायोमेट्रिक देना पड़ेगा, साथ में स्टूडेंट्स को भी, ताकि आपका जो समय है, जिस समय पे आपको स्कूलों में प्रेजेंट हो जाना है, अब उसमें देरी ना हो। क्योंकि जब बायोमेट्रिक नहीं था तो कहीं ना कहीं जो शिक्षक थे वो 10 बजे की जगह 11 बजे, 11 बजे की जगह 12 बजे, और कभी ना कभी वो लेट तो आ ही जाते थे। और साथ में अगर बात करें बच्चों की भी, तो अटेंडेंस में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही थी, क्योंकि खातों पे जो अटेंडेंस लिखा जाता है वो सच होता है झूठ, ये तो समय बताता है, लेकिन बायोमेट्रिक जब लग जाएगा तो आपको समय पर आना ही पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जो प्राइवेट स्कूलों को सुविधाएं मिली है, अब वही सुविधाएं सरकारी स्कूलों में देखने को मिलेगी। जिस तरीके से के के पाठक लगातार फरमान पर फरमान देते हैं, निर्देश पर निर्देश देते हैं, तो उनका एक और निर्देश आ चुका है कि सरकारी स्कूलों में अब बायोमेट्रिक मशीन लगेगी और मशीन के जरिए आपकी अटेंडेंस ली जाएगी। चाहे बात करें स्टूडेंट्स की या बात करें शिक्षकों की, दोनों को बायोमेट्रिक देनी पड़ेगी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की अगर हम बात करें तो उन्होंने जब से पदभार संभाला है तब से लगातार स्कूलों का निरीक्षण करते आए हैं और देखते आए हैं कि स्कूलों में क्या कुछ कमी रह गई है, क्या कुछ दिक्कत है और किस तरीके से स्कूलों की छवि को बदला जाए। क्योंकि बिहार की हम बात करें तो बिहार अति पिछड़ा राज्यों में आता है और यहाँ के बच्चे आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं संसाधन की कमी है, इसकी वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाते और इतने पैसे नहीं है कि प्राइवेट स्कूलों में पढ़ पाए। तो जिस तरीके से के के पाठक ने लगातार सरकारी स्कूलों की छवि को बदलने का प्रयास किया, उसके बाद अब बायोमेट्रिक आ चुका है, तो कहीं ना कहीं सरकारी स्कूल जो है वो प्राइवेट स्कूलों को टक्कर देते हुए नजर आ रहा है। अब देखना होगा इस मुहिम के बाद तस्वीरें क्या कुछ निकल के सामने आती है। बहरहाल मेरा नाम स्नेहा गुप्ता है और आप IVTV देख रहे हैं। धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।